प्रिदान मंत्री मोदी बनारस पहुंचे थे बाबा विश्वनात की पूजा अर्चना की काशी कोरीडोर का लोकारपन भी किया उसके बाद जनता को संबोधित किया इस मौके पर पियमोदी ने लगबख एक घंटे के स्पीच के जरिये काशी समेथ पूरे देश की जनता को संदेश दिया इस दौरान उन्होंने कई महापुरुशों का नाम भी लिया मुंसी प्रेंचंद बिसमिल्ला खा संत कबीर दास का नाम लिया गया इसमें एक नाम था अहिल्या बाई होलकर का भी आखिरकार अहिल्या बाई होलकर कौन थी देखिया अमारी ये रिपोर्ट काशी बनारस में आज मेला लगा है जनता का रेला लगा है बनारस अपने पूरे रंग में है क्योंकि उसकी महिमा और कोरओ दोनों लोड रहे है मौका था काशी कौरिडोर के लोकारपन का पी A.M. मोदी पहुँचे थे बारह राज्यों के सियंग पहुँचे थे हजारों साधु संत पहुँचे थे और लाखों की संख्या में जनता पहुँचे थे पीएम मोदी सुबह पहुँचे जहां जनता संतों और वियाईपी ने उनका स्वागत किया उसके बाद पीएम काल भैरो मंदिर पहुँचे उन्होंने पूजा अर्चना आरती की उसके बाद नंगे पाउं निकल पड़े मां गंगा की ओर वहां डुगी लगाई और गंगा जल लेकर बाबा विश्वनात के सामने पहुचे बाबा विश्वनात का जलाविशेक किया पूजा अर्चना की पीएम मोदी ने इस कॉरिडोर को बनाने वाले मजदूरों का अभिवादन भी किया उसके बाद काशी कॉरिडोर का लोकारपन किया यानि जनता को सौप दिया फिर मौका था संबोधन का पीएम मोदी ने इस मौके पर लगभग 60 मिनट तक जनता को संबोधित किया इस मौके पर उन्होंने काशी की महिमा का वर्णन किया इसी के साथ उन्होंने कहा कि इस बनारस में कई महापुर्षों की उर्जा मिली ह इस मौके पर उन्होंने संत कवीरदास, शहनाई वादक, विस्मिल्ला खां और मुन्शी प्रेम चंद्र का जिक्र किया इसी के साथ उन्होंने एक और नाम लिया, वो नाम था मा अहिल्याबाई होलकर का आखिर मा अहिल्या भाई होलकर कौन थी उनका बाबा विश्वनात और काशी से क्या लगाओ था समाभी तुलसिदाज जी ने राम चरीद मानत जैसे अलगकर रचन आती यहीं की धरती सारनाथ में बगवान बुद्ध का बोद संसार के लिए प्रकट हुआ समाज सुधार के लिए कबिरदाज जैसे मनी सी यहां प्रकट हुए समाज को जोड़ने की जरुरत थी तो संत रहिदाज जी की भक्ती की शक्ति का केंद्र भी यह काशी बने यह काशी अहिंसा और तब की प्रतिमूर्थी चार जैंत तिर्थरंकरों की धरती है राजा हरिष्टनत की सत्य निस्टा से लेकर वलभाचारिया और रामानंजी के ज्यान तक चैतन्य महा प्रभू और समर्त राम गुरू गुरू रामदास के सवेकर स्वामी विवेक अनौन और मदन मौन मालविया तक कितने ही रुष्यों और आचारियों का समन्द कासी की पवित्र घरती से रहा है शत्रपती सिवाज महाराद ने यहां प्रेणा पाई राणी लक्ष्मी बाई से लेकर चंदर से कर आगात तक कितने ही सेनानियों की कर्म भुमी जन्म भुमी काशी रही है भारत इंदु हरिचंद्र, जैसंकर पथार, मुंसी प्रेमचन, पंडित रविशंकर और बिस्मिल्ला खान जैसी प्रतिभाएं इस मरण को कहां तक लेते जाएं, कितना कहते जाएं भंडार भरापड़ा, जीतर काशी अनंत है, वैसे ही काशी का योगदान भी अनंत है काशी के विकास में इन अनंत पुन्य आत्माओं की उर्जा शामील है इस विकास में भारत की अनंत परंपराओं की ब्राशत सामील है इसलिए हर मत मतांतर के लोग, हर भाषा वर्गे के लोग यहां आते हैं, तो यहां से अपना जुडाव मैसूस करते हैं साथियों, काशी हमारे भारत की सांस्कृतिक आध्यात्मिक राजधानी तो है, यह भारत की आत्मा का एक जीवन्त अवतार भी है, आप देखिए, पूरव और उत्तर को जोडती हुई, यूपी में बसी ये काशी, में, यहां विश्वनाज मंदिर को थोड़ा गया, तो मंदिर का पुनर्य मा, माता हल्यावाई होलकर ने करवाया, जिनकी जन्भभूमी महराज कbar ती, जिनकी कर्म भूमी इन्दोर-महषवर और अने च्छित्रों में थी, उन माता हल्या भाई होलकर को आज मैं इस अउसर पर नमन करता हूँ दो सो ड्हाई सो साल पहले उन्होंने कासी के लिए इतना कुछ किया था सबके बाद कासी के लिए इतना कुछ किया था अहिल्या भाई का जन 31 मैं 1725 को महाराष्ट्र के अहमद नगर के छोणी गाउं में हुआ उनके पिता मंकोजी राव शिन्दे अपने गाउं के पाटिल थे एक साधारन किसान थे उस समय महिलाएं स्कूल नहीं जाती थी लेकिन हिल्या भाई के पिता ने उन्हें लिखने पढ़ने लायक पनाया महज 12-13 साल के उम्र में उनका विवाह मालवा संब्रज के उत्रा धिगारी खांडे राव होलकर से हुई जो मालवा आज का इंदोर के राजा मलहार राव होलकर के पुत्र थे इस विवाह के बाद अहिल्या भाई अहिल्या भाई होलकर हो गए 17-154 के कुम्भेर युद्ध में उनके पती खांडे राव होलकर शहीद हो गए इस समय अहिल्या भाई के उम्र महज 19 साल थी तब तक विए एक पुत्री और एक पुत्र की मा बन चुकी थी बेटे का नाम मालो जी राव और बेटी का नाम मुकता भाई था इसी बीच कुछ समय बाद उनके सशुर का भी निधन हो गया इस घटना ने अहिल्या भाई को तोड़ दिया लेकिन इसी के साथ उनके कंधे पर शासन और सत्ता का भार भी आ गया तब भारत पर मुगलों की सत्ता कायम थी 1766 में उन्हें मालवा का शासक नियुक्त किया गया 1795 में उनका निधन हो गया और 28 वर्षों तक उन्होंने मालवा समरज्य की सेवा की रानी अहिल्या भाई बच्पन से ही शिव भक्त थी उन्होंने लगभग 250 साल पहले काशी में बाबा विश्वनात के मंदिर का पुनर निर्मान कराया था जब अरण जेब ने इसे तोड़ दिया था यही नहीं गंगा पर घाटों का निर्मान कराया जहां आज भी अहिल्या भाई घाट और महल भी है जिसे होलकर वाडा कहते पिये मोदी ने उन्हें सम्मान देते हुए आज न सिर्फ अपने भाशन में उनका नाम लिया बलकि इस कोरिडोर में रानी अहिल्या भाई होलकर की मुर्ती भी लगवाई रानी अहिल्या भाई अपनी न्याय प्रियत्या के लिए इतनी प्रसिद्ध थी कि जनता उन्हें मा और देवी के राम से पुकारने लगी थी तब से अहिल्या भाई होलकर को मा अहिल्या भाई होलकर कहा जाने लगा आज पिये मोदी ने उन्हें वो सम्मान दिया जिसकी वो वाकई हकदार थी मा अहिल्या बाई की न्याय प्रियता को लेकर एक कहानी बहुत ही प्रसिद्ध है अहिल्या बाई को न्याय की देवी कहा जाता था एक बार की घटना का जिक्र बहुत ही प्रचलित है अहिल्या भाई के बेटे मालो जी राव एक वार अपने रत से सवार होकर राजबाडा के पास से गुजर रहे थे तभी रास्ते में एक गाय का छोटा सा बच्छडा खेल रहा था लेकिन जैसे ही मालो राव का रत वहां से गुजरा वो बच्छडा कूदता फांता रत की चपेट में आकर बूरी तरह घायल हो गया बस चंद मिनिटों में तलब तलब कर बच्छडे ने अपनी जान दे दी मालो जी राव ने इस घटना पर ध्यान नहीं दिया और अपने रत समेत आगे बढ़ गए वो गाय अपने बच्छडे के पास पहुची और वहीं सड़क पर बैठ गई तभी वहां से अहिल्या बाई का रत गुजरा वो ये नजारा देखकर वहीं ठिट अगी उन्होंने आज़ पास के लोगों से पूचा कि ये प्रूर हरकत किसने की है किसी ने हिम्मत करके उन्हें पूरी घटना बताई अहिल्या बाई इस बात से क्रोधित होकर सीधे अपने महल पहुची वहां अपनी बहु को बुलाया उन्होंने अपनी बहु से पूछा कि अगर कोई मा के सामने उसके बेटे पर रत चढ़ा दे और रुके भी नहीं तो क्या करना चाहिए उनके इस सवाल पर उनकी बहु मेना भाई ने कहा कि ऐसे आदमी को मृत्यू दंड दिया जाना चाहिए बहु की बात सुनकर वो काफी देर तक सोचती रहे फिर जब वो सभा में पहुँची तो आदेश दिया कि उनके बेटे मालो जी राओ के हाथ पर बांग दिये जाए और ठीक वैसे ही रत से कुचल कर मृत्यू दंड दिया जाए जैसे गाय के पच्छडे की मौत हुई थी अहिल्या बाई के इस आदेश से सभी एकदम सहम गए कोई भी उस रत की लगाम पकड़ने को तयार नहीं था तो वो खुद उठी और रत की लगाम थाम ली लेकिन जैसे ही वो रत को आगे बढ़ाने लगी तभी ये कैसी घटना हुई जिसने सभी के मन को जग जोड दिया आने के लिए का लेकिन वो बार-बार आकर रत के सामने खड़ी हो जाती इस घटना से प्रभावित दरबारी और मंत्रियों ने कहा कि आप इस गाय का इशारा समझिए वो भी चाहती है कि आप अपने बेटे पर तया करें किसी मां को अपने बेटे के खून से अपने हाथ न नहीं दोराएं चपी होती है कैपिटल टीवे पिलाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देख तरी कैपिटल टीवे नमसकार